का कहना सारी दुनिया मान गई। स्वामी दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। हो दुनिया मान गई, सारी दुनिया जान गई। ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। भूमंडल का सबसे पहले ग्रंथ वेद बतलाया। हो भूमंडल का सबसे पहला ग्रंथ वेद बतलाया। सब देशों के लोगों की ये आज समझ में आया। उत्तम है वेदों का पढ़ना सारी दुनिया मान गई। उत्तम है वेदों का पढ़ना सारी दुनिया मान गई। ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। ईश्वर जीव और माया यह तीन हमेशा रहते। ईश्वर जीव और माया यह तीन हमेशा रहते। आदि अंत न होता इनका, समझदार सब कहते। तीनों सत्ता नित्य समझना सारी दुनिया मान गई। ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। स्वामी दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। ये सिद्धांत हमको ऋषि ने दिया। तीन अनादि सत्ताएं हैं, ईश्वर, जीव और ये प्रकृति। ना कभी इनका जन्म होता है और ना कभी इनकी मृत्यु अर्थात विनाश होता है। ये प्रवाह से अनादि है। अभिवादन के लिए नमस्ते करते सब इंसान। हो अभिवादन लिए नमस्ते करते सब इंसान। सब ग्रंथों में यही लिखा है, लीजिए इसको मान, सबको सदा नमस्ते करना सारी दुनिया मान गई। ऋषि दयानंद का कहना सारी दुनिया मान गई। स्वामी दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। भिन्न देश व भिन्न मतों के ईश्वर नहीं अनेक, भिन्न देश व भिन्न मतों के ईश्वर नहीं अनेक, सबकी रक्षा करने वाला परमेश्वर है एक। सबकी रक्षा करने वाला परमेश्वर है एक, उसकी अजब निराली रचना सारी दुनिया मान गई। ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। स्वामी दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। भिन्न मतों व भिन्न देश के ईश्वर नहीं अनेक, और सबकी रक्षा करने वाला परमेश्वर है एक। आज दुनिया में झगड़ा यदि कोई हो रहा है, या तो धर्म के नाम पर हो रहा है या ईश्वर के नाम पर होता है। अगर आप जाति जन्म से मरने तक ना बदले कभी किसी की, जात जन्म से मरने तक ना बदले कभी किसी की, वर्ण कर्म से होते हैं ये साची बात ऋषि की, वर्ण कर्म से होते हैं ये साची बात ऋषि की, चारों वर्ण मेल से रहना सारी दुनिया मान गई, चारों वर्ण मेल से रहना सारी दुनिया मान गई। स्वामी दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। सारी ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। स्वामी दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई।
लिखा है, जाति जन्म से मरने तक ना बदले कभी किसी की। जाति कभी बदलती नहीं है किसी की। जाति का मतलब गाय की जाति गाय, भैंस की जाति भैंस, जिनका समान प्रसव होता है उन सब की एक जाति हुआ करती है। क्योंकि गाय कभी भैंस बन सकती है, भैंस कभी गाय बन सकती है? नहीं बन सकती। जन्म से लेकर के मृत्यु पर्यंत उनकी जाति बदलेगी नहीं। परंतु वर्ण ये किसी जाति से नहीं बनते, वर्ण कर्म से बनते हैं। जैसे जैसे जिस व्यक्ति के कर्म होते हैं, जिनका वो चुनाव करता है, कोई विद्या पढ़ता है, पढ़ाता है, ब्राह्मण वर्ण का चयन करता है। कोई राष्ट्र की रक्षा करता है, वो क्षत्रिय वर्ण का चयन करता है। जो व्यापार पशुपालन आदि करता है वो वैश्य है। और जो तीनों वर्णों की सेवा का प्रतिज्ञा लेता है, दृढ़ संकल्प करता है, वो शूद्र है। इनमें ना कोई छोटा है, ना कोई बड़ा है, ना कोई ऊंच है और ना कोई नीच है। ये चारों वर्ण अपने अपने स्थान पर बराबर हैं, समान हैं, कोई ऊंचा नीचा कोई बड़ा नहीं है। परंतु हमने कर्म व्यवस्था को छोड़ करके व्यक्ति ने जाति के आधार पर ही अपने वर्ण बना लिए। किसी बालक ने ब्राह्मण कुल में जन्म लिया है, चाहे उसके गुण कर्म स्वभाव ब्राह्मण जैसे ना हो, फिर भी वो क्या कहलाता है? ब्राह्मण। बस यही आकर के सारा का सारा गड़बड़ हुआ है। ऋषि दयानंद महाराज ने सिद्धांत दिया है, जाति से कभी वर्ण नहीं बनते, वर्ण हमेशा कर्म से बना करते हैं। ये आर्य समाज का सिद्धांत ऋषि ने हमको दिया। परंतु आज इन वर्ण व्यवस्था को लोग भूल करके सबने अपने अपने कर्तव्यों को भुलाया हुआ है। ब्राह्मण ने विद्या को छोड़ दिया है, ब्राह्मण पाखंड में लग गया है। क्षत्रिय वो बस केवल शराब के नशे में डूब गया है, सुरा सुंदरी में वो डूब गया है। वैश्य को मिलावट करने से फुर्सत नहीं है। जब तीन वर्ण अपने कर्तव्य को छोड़ते हैं तो फिर चौथे शूद्र का कोई कसूर नहीं है, वो तो अपना आप में बेचारा बिगड़ा हुआ है। सुनाते हैं विद्वान, बस ये कुछ पंक्ति बोल करके मैं पीछे हटना चाहूंगा। समय बड़ी तीव्र गति से भाग रहा है, विद्वानों की चर्चा को हमको सुनना है।
एक ब्राह्मण का लड़का जंगल की ओर निकला, रास्ते में प्यास लगी, कुआं था, कुएं पर रस्सी और बाल्टी रखी हुई है। शिक्षा का अब तो विस्तार हुआ है भारी, हो नारी शिक्षा का अब तो विस्तार हुआ है भारी, सभी क्षेत्र में उच्च पदों पर पहुंच गई है नारी, सभी क्षेत्र में उच्च पदों पर पहुंच गई है नारी, ये साकार हुआ है सपना सारी दुनिया मान गई। ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई, स्वामी दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। वो दुनिया मान गई, सारी दुनिया जान गई, ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई, ऋषि दयानन्द का कहना सारी दुनिया मान गई। एक सिद्धांत ऋषि ने हमको यह भी दिया, जहां जिस घर में नारी जितनी शिक्षित होगी उतना ही घर और परिवार हमारे अच्छे बनेंगे, है जी। और ऋषि दयानन्द महाराज से आने से पहले, आर्य समाज की स्थापना होने से पहले महिलाओं की जो दयनीय स्थिति थी, दुरवस्था महिलाओं की थी, ऋषि ने पददलित नारी को जो है सिर का ताज बनाया। ये सिद्धांत हमको आर्य समाज के ऋषि दयानन्द ने हमको दिया। इसलिए एक पंक्ति कह करके मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। कौन कहता है नारी भारत में अबला है, कौन कहता है नारी भारत में अबला है, इंदिरा ने दुनिया से लोहा मनवाया है, माया ने मुलायम और उमा जी ने दिग्गी राजा, शीला जी ने दिल्ली में झंडा फहराया है, शीला जी ने दिल्ली में झंडा फहराया है, सोनिया ने मोहन से देश चलवाया है। अच्छे अच्छे राष्ट्रपति, अच्छे अच्छे पहलवान, अच्छे अच्छे पहलवान पति भी ना बन सके और प्रतिभा ने राष्ट्रपति बन के दिखाया है। ये कोई ऋषि की कृपा है जो महिला को उच्च पद पर बैठाया है, तो ऋषि ने बैठाया है। इसलिए आर्य समाज के जो सिद्धांत हैं वो सार्वभौमिक सिद्धांत आर्य समाज के रहे हैं, सबके लिए समान आर्य समाज के सिद्धांत हैं। आइए हम इस सिद्धांतों पर चलें और आचरण में सिद्धांतों को जब हम लाएंगे तो हमारे जीवन का बहुत विकास होगा, उन्नति होगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। ओम शम।